Hello my all sweet little children, how are you all? I hope you all are fit and fine at your homes. I am Mrs. Rashmi, welcome you all to the online Hindi classes. So let's start today's class. Today I am going to teach you Hindi literature lesson number 1. काटो में राह बनाते हैं. देखिए ये कविता किस के दवार लिखी गई है? रामधारी सी है, दिनकर जी के दवार लिखी गई है. काटो में राह कविता का explanation करने से पहले मैं आपको रामधारी सीह दिनकर जी के विशे में कुछ जानकारी देना चाहती हूँ. आपको पता होना चाहिए, ये जो कविता लिखी हुई है, जिसने उनके विशे में आपको कुछ महत्तपूर्त थे, पता होना चाहिए. देखे ये पिक्चर देखे आप कि रामधारी सिंह दिनकर जी कैसे दिखते थे, ओके, देखे, रामधारी सिंह दिनकर जी का जन 23 सितमबर सन 1908 इश्वी में बिहार राज्जी के सिम्रिया नामक गाउं में हुआ था, आधुरिक युक के स्रेस्ट वीर रसके कभी जो थे न, उनमें स्रेस्ट अग्रुनी स्थान रखते थे ये रामधारी सिंह दिनकर जी, ये एक रास्ट कभी देशभक्त, निवंदकार और बहुती विध्वान विक्ति थे, ओके, अब चलिए मैं आपको ये समझाती हूँ, ये पोयम जो पोयम लिखी हुई है रामधारी सिंह दिन एक नहीं धीरजग होते हैं, विग्नो को गले लगाते हैं, काटो मेरा बनाते हैं, देखे इन पंक्तियों के माध्यम से कभी हमें समझाना चाहते हैं, हमें बताना चाहते हैं, कि ये वाद सत्य है, कि जब विपत्ती आती है, जब मुसीबत आती है, जब परिशानी आती है, तो वो सिर्फ कायर लोगों को, जो डरपोक लोगों होते हैं, सिर्फ उनको ही दहलाती है, उनको ही डराती है सूर्मा नहीं विचलित होते हैं, जो सूर्मा होते हैं, जो वीर पुरुष होते हैं, वो विचलित नहीं होते हैं, वो घबराते नहीं हैं शण एक नहीं धीरच खोते और वो अपना धहर्य एक शण के लिए भी नहीं खोते हैं और जो विग्न होते हैं उनको गले लगाते हैं गले लगाने का मतलब है कि उनका डटके सामना करते हैं और जब यह विग्न रूपी जो काटे होते हैं, जब वो काटे हट जाते हैं, तो काटों में राह बनाते हैं. देखिए इसमें डिक्टेशन वर्ड भी हैं यह अंडरलाइन जो वर्ड है ना जलर्फूल वो डिक्टेशन वर्ड हैं आपके कठीन शब्द है तो कठिन शब्द भी आप मेरे साथ साथ के साथ उच्छारण करते जाएए ताकि आपको कठिन शब्द बोलने में कोई भी परिशानी ना हो, विपत्ति, कायर, दहलाती, सूर्मा, विचलित, धीरज, विग्नों, आप चलिए हम नेक्स्ट पेराग्राप समझते हैं, है कौन विग्न ऐसा जग में टिक सके आदमी के मग में, खमठोक ठेलता है जब नर, परवत के जाते पाँ उखर, मानव जब जोर लगाता है पत्थर पानी बन जाता है, देकि इन पंक्तियों के माध्यमसी रामधारी सिंधिनकर जी क्या बताना चाते हैं, कि कोई भी ऐसा वि क्यों नहीं टिक सकती है, क्योंकि जब जो व्यक्ति है, मानव है, खमठोक ठेलता है जमनर, यानि जो परिश्तिती उसके सामने आती है, जो परिशानी वाली परिश्तिती आती है, कैसे भी परिश्तिती आती है, जब वो उसका पूरे जोश के साथ, पूरी वीरता के साथ, पूरे धर के साथ जब उसका सामना करता है तो परवत के जाते पाउखर जो परिशानी है वो क्या होती है वो दूर चली जाती है जब मानव पूरी तरीके से जो लगाता है अपनी वीर्था का अपनी धर का अपनी विवेक का अपनी परसिती का सामना करने में तो क्या होता है पत्थर भी पानी बन जाता है, यानि परिशानी दूर चली जाती है, और उसका जीवन सफल होता है, और वो अपनी लक्ष की प्राप्ति कर लेता है, देखिए इसमें जो डिक्टेशन वर्ड्स आई हुए हैं, कठीन शब्द, उनको भी आप एक पर कर लीजिए, मेरे साथ उ चारण कर लीजिए, तो आपको बोलने में कोई भी परिशानी नहीं होगी, जग, मग, खम, ठाउक, मानव, आप देखिए, नेक्स्ट पेराग्राप में कभी क्या पताना चाहते हैं, गुड बड़े एक से एक प्रखर है, छिपे मानवों के भीतर, महदी में जैसे लाली है वर्तिका वीच उजयाली हो, बाती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं वह पाता है, आप देखिए, कितनी अच्छी बात कहिए रामधारी सिंधिन कर जीनेस में, कि मानव के भीतर, मानव के अंदर, बहुत सारे प्रखर गोंड छिपे हुए हैं, बहुत सारे अच्छे गों लगाते हैं, तो वो ग्रीन कलर की होती है, हरे कलर की होती है, लेकिन जब हमने महदी हटा दी तो वो कौन सा कलर छिपा हुआ है, महदी के अंदर, लाल कलर, तो देखिए, महदी में जैसे लाली है, वर्तिका वीच उजयाली है, वर्तिका होती है, बच्चों जो हम दीपकी पंक्तियों के माध्यम से कभी क्या बताना चाह रहे हैं कि जो बत्ती जो नहीं जलाता है मानव जिसके अंदर इतने अच्छे गुण चिपे हुए हैं धैर, वीर्था, साहस अनेकों अच्छे गुण चिपे हुए हैं जब तक व्यक्ति उन गुणों को जागरत नहीं करेगा जब तक व्यक्ति उन गुणों को बाहर नहीं निकालेगा उसे ये पता ही नहीं चलेगा कि मेरे अंदर इतने अच्छे गुण चिपे हुए हैं तो व्यक्ति को क्या करना है अपने अंदर जो अनेकों अच्छे गुण चिपे हुए हैं वीर्था, साहस, धैर उनको क्या करन जाग्रत करना है और जब वो जाग्रत करेंगे तो वो उनके सामने कितनी भी कटिन परिष्टिती आएगी वो उनका सामना करेंगे और रोश्णी उनको प्राप्त होगी लेकिन जब वो उनको उनको जाग्रत ही नहीं करेंगे अगर हम दीपक जलाएंगे ही नहीं तो कविता के माध्यम से कितनी अच्छी बाते हम लोग को समझाई है कि हमें विक्ति के जीवन में सभी विक्तियों के जीवन में परिशानिया आती है हमें करना क्या है उन परिशानियों से डरना नहीं है उन परिशितियों से भागना नहीं है उनका डटकर वीरता से विवेक से ध समझ में आ गई होगी जो रमधारी सियां दिनकरजी है जो उन्होंने जो बात समझाने की कोशिश की है वह आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी है ना ओके थैंक यू कर दो कर दो